टेलीकॉम कंपनियों के संगठन सेलुलर ऑपरेटर एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी COAI ने कहा है कि देश में चल रहे OTT प्लेटफॉर्म्स को अपनी कमाई का कुछ हिस्सा टेलीकॉम कंपनियों के साथ साझा करने की जरूरत है। COAI का तर्क है कि OTT सेवा ठीक ढंग से तभी चलती है जब टेलीकॉम कंपनी की तरफ से बेहतर नेटवर्क उपलब्ध कराया जाता है। इसके लिए टेलीकॉम कंपनियों को इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च करना पड़ता है। बेहतर नेटवर्क का लाभ उठाकर OTT प्लेटफॉर्म अपनी कमाई बढ़ा रहे हैं, लेकिन उस कमाई का कोई हिस्सा भी टेलीकॉम कंपनियों के साथ साझा नहीं कर रहे हैं। सर, ये मांग जायज है?
ये दिलचस्प बहस है जो शुरू हो रही है और इसमें दोनों पक्षों के के अपने अपने तर्क हैं, लेकिन समझना जरूरी कि पूरा मामला क्या है। मामला ये है कि भारत में टेलीकॉम कंपनियों ने जो विशाल नेटवर्क बनाए हैं, उस पर जो बैंडविड्थ देती हैं, उसका अधिकतम इस्तेमाल कंटेंट के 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 इस्तेमाल में होता है और उसमें भी अधिकतम इस्तेमाल अब स्ट्रीमिंग में हो रहा है। टेलीकॉम कंपनियों ने अपने ताज़े आंकड़ों में भी बताया भी है टीआरआई को कि जो 5G का इस्तेमाल है वो वीडियो स्ट्रीम करने में हो रहा है, यानी नेटवर्क बनाया है टेलीकॉम कंपनियों ने और इसके ऊपर जो सर्विसेज और कंटेंट सर्विसेज बिल्ड की गई हैं वो OTT कंपनियों ने की हैं, जो अपने कंटेंट से रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं इनके इसके ऊपर। लगभग वैसा ही जैसे कि आप एक सड़क पर चल रहे हैं और उस पर चला, बस चलाने के लिए के लिए सड़क के मालिक को कुछ नहीं दे रहे हैं, यह कहा जा रहा है, और उस बस पर बैठी हुई सवारियों से आप पैसे वसूल रहे हैं। लगभग वैसी ही स्थिति है जो टेलीकॉम सेक्टर में दिखाई दे रही। अब टेलीकॉम कंपनियां नया प्रपोजल लेकर आई हैं जिसमें वो चाहती हैं कि कंपनी कि उन्हें इस राजस्व में भागीदारी मिले।
मिले।
टीआरएआई ने अभी तक इसमें कोई कोई स्पष्ट रूप से अपना रुख स्पष्ट नहीं किया है, लेकिन इस बात की संभावना है कि जब भी ये मामला का विचार विमर्श के लिए जाएगा तो शायद टेलीकॉम कंपनियां OTT ऑपरेटर्स पर एक फ़ीस लगाने की या नेटवर्क यूसेज फीस लगाने की बात ज़रूर करेंगी, क्योंकि इसी तरह से एक नए किस्म का रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल डेवलप होगा, ऐसा लग रहा है।
सर, अगर ये मांग मानी जाती है मान लीजिए, तब क्या असर होगा इसका?
दो, एक तो ये कि टेली या तो टेलीकॉम कंपनियां अपने बिल्स में बढ़ोतरी करेंगी OTT के इस्तेमाल के ऊपर, या फिर OTT कंपनियों को अपने ग्राहकों से एक नेटवर्क यूसेज चार्ज लगाना पड़ेगा। दोनों ही परिस्थितियों में जो OTT का इस्तेमाल करने वाले लोग हैं उन्हें थोड़ा ज़्यादा पैसा देना पड़ सकता है।